और वीडियो के साथ हम लोग आपके सामने हाजिर हुए हैं। आज की जो वीडियो है वो है B.ED MOCK TEST 2। जैसे कि आप सभी को पहले से ही पता है कि B.ED MOCK TEST SERIES चल रही है Chalk and Duster Academy पे। अगर आपको अभी भी हम लोगों की B.ED MOCK TEST SERIES के साथ जुड़ना है, इस मॉक टेस्ट पेपर में हम JMI, AMU, DU जैसी यूनिवर्सिटीज़ जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके B.ED के मॉक टेस्ट की तैयारी करवा रहे हैं, ठीक है। और ये पेपर्स के क्वेश्चन जो हैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को मद्देनजर रखते हुए उनको रखा गया है। तो अब बिना किसी देरी के साथ B.ED MOCK TEST second का जो सॉल्यूशन है वो मैं आप सभी के सामने बताता हूँ, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, किस देश में शिक्षा के क्षेत्र में बौद्धिक उद्देश्य पर बल दिया गया है? तो उसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ग्रीक, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो इसका सही आंसर है खेल प्रशिक्षण में, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। अब आते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर, हिप्पोफोबिया किस जानवर में होने वाली बीमारी है? तो ये है घोड़े के अंदर होती है ये, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लाल ग्रह कहा जाता है? तो देखिए आप सभी को बचपन में एट्थ क्लास में ही बता दिया जाता था कि शुक्र को लाल ग्रह कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो प्रश्न नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रश्न नंबर पाँच है हम लोगों का, निम्नलिखित में से कौन भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय पार्क है? तो उसका सही आंसर आएगा कार्बेट, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर छः की तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस घटना के बाद अशोक की नीति में परिवर्तन आ गया? तो कलिंग का युद्ध, ऑप्शन नंबर सी, इसके बाद अशोक के जो विचार थे वो बदल गए थे, ठीक है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा। प्रश्न नंबर छः की तरफ, सॉरी प्रश्न नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं, छठा हम कर चुके हैं। प्रश्न नंबर जो सात है इसमें है, निम्नलिखित में से किस पेट्रोलियम रिफाइनरी उत्पादन का क्वथनांक सबसे कम होता है? तो देखिए हम लोगों की क्लास भी चल रही है, उसमें मैंने क्वथनांक और पेट्रोलियम रिफाइनरी के बारे में काफ़ी अच्छे से बारे में बताया था। तो उसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गैसोलीन, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर आठ की तरफ। प्रश्न नंबर आठ है, शरीर में डीएनए का क्या कार्य होता है? तो इसका सही आंसर आएगा अनुवांशिकता को नियंत्रित करना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, ठीक है। ऑप्शन प्रश्न नंबर नाइन आता है आप लोगों के सामने, गरबा कहाँ का नृत्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर गुजरात, यानी कि ए। निम्नलिखित में से कौन गुजरात की राजधानी है? प्रश्न नंबर दस आप लोगों के सामने, इसका सही आंसर आएगा गांधीनगर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। प्रश्न नंबर ग्यारह, फ्रांस की क्रांति ने किस एक नया अर्थ दिया? फ्रांस की क्रांति ने किसे एक नया अर्थ दिया? इसका सही जवाब है राष्ट्र को, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर बारह की तरफ बढ़ते हैं हम लोग बिना किसी देरी के साथ। प्रश्न नंबर बारह, अधिकेंद्र शब्द किससे संबंधित है? तो इसका सही जवाब आएगा ए, भूकंप, ठीक है। प्रश्न नंबर तेरह की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन संसद की सबसे बड़ी समिति है? तो ऑप्शन नंबर आएगा इसमें आ-, आकन समिति, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसमें, ठीक है, अलंकन इसमें सबसे बड़ी समिति मानी जाती है। प्रश्न नंबर चौदह आता है आप लोगों का, स्वतंत्र भारत में पहला बजट किसने पेश किया था? देखिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका सही ऑप्शन आएगा G V Mangavalkar, option number B इसका सही जवाब होगा। प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन नियंत्रित इस्माइल के निर्माण से जुड़ा हुआ है? मिसाइल के निर्माण से इनमें से नाम दिए हैं, तो कौन जुड़ा हुआ है इसमें मिसाइल के मान से, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा भारत डायनेमिक्स लिमिटेड, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने नाम नहीं दिए हैं, आप लोग यहाँ पर समझेंगे कि यहाँ पर आ, नाम पूछ लिया जाएगा, जैसे एपीजे अब्दुल कलाम जी हैं, ठीक है, उनका नाम आ सकता है, लेकिन उन्होंने यहाँ पर क्वेश्चन को चेंज कर दिया और कंपनीज पूछनी है, ठीक है। तो उसको बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को कीजिएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर सोलह आता है, बच्चों का प्रथम अध्यापक कौन होता है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा, यानी कि उनके माँ बाप, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह, शिक्षण का कार्य, आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो उसका जवाब जो होगा वो होगा हर व्यक्ति के वश में नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर। सीखने का मुख्य तत्व क्या है? सीखने का मुख्य तत्व जो होता है वो होता है सीखने की इच्छा, अनुकूल परिवेश, प्रेरणा, ये सभी पॉइंट सीखने के मुख्य तत्व कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर उन्नीस, अच्छे शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए? तो इसका सही आंसर है शिक्षा मनोविज्ञान, बाल मनोविज्ञान, व्यवहारिक मनोविज्ञान, ये सभी पॉइंटों का उसको ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बीस की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बीस जो है आप लोगों का वो है डेवी के अनुसार शिक्षा एक क्या है, वो ये पूछ रहा है, तो उसका जो सही आंसर है वो है मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। प्रश्न नंबर इक्कीस की तरफ बढ़ते हैं, खेल के माध्यम में शिक्षा, आगे वही क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो इसका सही आंसर होगा मनोवैज्ञानिक है, ठीक है, इसका सही जवाब है ए ऑप्शन। चलिए प्रश्न नंबर बाईस की तरफ बढ़ते हैं, शिक्षा की खेल विधि का अर्थ है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेईस की ओर। पाठ योजना तभी सही बन सकेगी जब शिक्षक को, तो ये शिक्षक के लिए जवाब है कि उसको क्या चीज़ होनी चाहिए, शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चौबीस और पच्चीस देखेंगे अब हम लोग, ठीक है। प्रश्न नंबर चौबीस है, अभ्यास से क्या होता है, ठीक है, अभ्यास से क्या होता है, तो ज्ञानेंद्रियों का परीक्षण होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर पच्चीस, छात्र के आवेगों का दमन करने से सभ्यता, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो इसमें आंसर जवाब जो आएगा वो आएगा उनमें विद्रोह की भावना पनपने लगती है और उनकी सृजनात्मक शांति कुंठित हो जाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी और सी ये दोनों ही सही हैं, यानी कि डी ऑप्शन पर हम इसमें टिक लगा सकते हैं। तो ये था हम लोगों की B.Ed MOCK TEST SERIES का सेकंड पेपर। तो अगर आप लोगों को शामिल होना है हम लोगों की B.Ed MOCK TEST SERIES में, तो आप लोगों हम लोगों के व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। वो कॉन्टैक्ट नंबर है हम लोगों का, जैसे आप सभी को नहीं पता है तो nine zero four five double two zero four three two ये हम लोगों का व्हाट्सएप नंबर है, आप हम लोगों से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप लोग जल्द से जल्द इसमें शामिल हो जाएंगे तो आप लोग जल्द से जल्द हमारे MOCK TEST SERIES को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी कि उसकी फ़ीस कितनी है, सारी डिटेल्स हम लोग पहले ही यूट्यूब के माध्यम से बता चुके हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, टेस्ट थर्ड लेके आते हैं आप लोगों के लिए जल्द से जल्द। Thanks for watching this video.